सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आज की वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिनके एंट्रेंस एग्जाम्स के अंदर Quants का सेक्शन आता है। तो आज हम बात करने वाले हैं कि Quants को आप किस तरह से प्रिपेयर कर सकते हैं, क्या आप अपनी Strategy बना सकते हैं। अब देखिए Quants किस किस के अंदर आता है। अगर आप एक मैनेजमेंट के स्टूडेंट हो तो आईपी यूनिवर्सिटी के अंदर Quants नहीं आता है, बाकी जितने भी एंट्रेंस एग्जाम्स हैं उन सभी के अंदर आपका लगभग Quants आता है। चाहे फिर वो दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर आप एडमिशन ले रहे हो, BBA BMS के अंदर, या फिर अगेन Xavier's है, या फिर Christ है, सिम्बायोसिस है, नारसे मुंजे हो गया, या फिर आईआईएम्स के अंदर IPMAT जिपमेट आप दे रहे हो, तो Quants लगभग सभी के अंदर आता है। और हाँ, इसके साथ साथ अगर आपको प्रिपरेशन भी करनी है इन सभी एंट्रेंस एग्जाम्स की, तो हम लोग प्रिपरेशन भी करवाते हैं। whatsapp no डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप हमें whatsapp पर एक हेलो सेंड कर दीजिए, हम लोग आपको demo videos plus course की डिटेल सेंड कर देंगे। अगर आपको demo वीडियो सही लगती है तो आप भी एनरोल कर सकते हो और अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो के अंदर सौरभ त्रिपाठी सर आपको बताने वाले हैं कि किस तरह से आप क्या Strategy बनाएं ताकि आपका Quant जो है वो प्रिपेयर हो जाए आपके एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए। अगर आप हमारे थ्रू भी प्रिपरेशन करते हैं तब भी वेल एंड गुड है, अगर आप अपने आप भी करना चाहते हो तो भी वेल एंड गुड है, कोई इशू की बात नहीं है। सो, अभी सौरभ त्रिपाठी सर आने वाले हैं स्क्रीन पर। इसके साथ साथ whatsapp no डिस्क्रिप्शन के अंदर है, अगर आप प्रिपरेशन करना भी चाहते हैं तो।
In this session we are going to look at the strategy for quantitative aptitude. जो आपका Quants का सेक्शन होता है ना आपके एंट्रेंस एग्जाम में, इसमें आपकी Strategy क्या होनी चाहिए। अगर आपको मैथ्स से डर लगता है तो आप किस अप्रोच में अगर आप मैथ्स की तरफ अपना प्रिपरेशन शुरू करोगे तो आपके मैक्सिमम चांस होंगे हाईएस्ट स्कोर करने के, right. To if you want to score a good number of marks in this quant का section, then I feel this video is going to be really helpful for you. पहले हम देखते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट एरियाज होते हैं आपके क्वांट के सेक्शन में, राइट। सो द questions जो, जो आपके questions आते हैं क्वांट के सेक्शन में, these are usually from arithmetic, number system, geometry, algebra and modern modern math. और अगर आपके एंट्रेंस एग्जाम में अगर हायर मैथ्स भी एक टॉपिक आता है तो आपको फिर हायर मैथ्स के लिए भी जो आपके इलेवेंथ और ट्वेल्थ का जो मैथ्स है वो भी पढ़ना पड़ सकता है, right. So basically arithmetic, number system, geometry, algebra और मॉडर्न मैथ्स से आपके questions बनते हैं क्वांट के सेक्शन में। सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना होगा कि इसमें आपका स्ट्रेंथ क्या है, आपका वीकनेस क्या है, है ना। आपको किसी भी एंट्रेंस एग्जाम में मैक्सिमम मार्क्स स्कोर करने हैं तो सबसे पहले आपको उसके topics देखने पड़ेंगे और उसमें देखना पड़ेगा कि भाई आपके स्ट्रेंथ इनमें से कौन से कौन से topics हैं और आपकी कौन सी topics वीकनेसेस हैं, है ना। तो सबसे पहले हम आइडेंटिफाई करेंगे। सो, एक बार जब आपने आइडेंटिफाई कर लिया, अगर मान लो if there is a student he who feels that भाई उसका अलजेब्रा जो है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है, उसको अलजेब्रा डिफिकल्ट लगता है, उसको ज्योमेट्री लेट से डिफिकल्ट लगता है, ये दो topics डिफिकल्ट लगते हैं उसको, तो उसका अप्रोच क्या हो सकता है, that then that student should start from, जो उसको ईजी लगता है ना, हमेशा start from what you feel easy, right. Easy से आपको स्टार्ट करना चाहिए आपका प्रिपरेशन। इससे होता क्या है, जब आपने ईजी से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करी तो आपका शेड्यूल बन जाता है, है ना। जो आपकी शेड्यूल बन जाती है उससे उससे आप फ्लो में आ जाते हो, आपका फ्लो बिगड़ता नहीं है। मान लो कोई कोई टॉपिक आपको बहुत डिफिकल्ट लगता हो, मान लो आप, आपको अलजेब्रा डिफिकल्ट लगता है और आपने अलजेब्रा से शुरू किया, तो फिर ऐसा हो सकता है कि आपने दो तीन दिन भाई अलजेब्रा की पढ़ाई की और आपको डिफिकल्ट अभी भी लग रहा है और आपके क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे, तो आपका मन नहीं कर रहा है आगे पढ़ाई करने का, है ना। तो ऐसा कई बार हो जाता है स्टूडेंट के साथ। सो ऑलवेज जो भी आपको ईजी लगता है, जो भी आप जिस जिस भी एरिया में आप कंफर्टेबल हो, हमेशा वहाँ से आप अपना प्रिपरेशन स्टार्ट करो, राइट। सो आप अरिथमेटिक नंबर सिस्टम है, मॉडर्न मैथ से आप स्टार्ट कर सकते हो अगर आपको ज्योमेट्री और अलजेब्रा डिफिकल्ट लगता हो, और अगर आपको ज्योमेट्री अलजेब्रा ईजी लगता हो तो डेफिनेटली आप ज्योमेट्री और अलजेब्रा से आप अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हो। सो, आपको हमेशा ध्यान देना है कि आपको उस टॉपिक से स्टार्ट करना जहां पे आपका शेड्यूल बन जाए और आपका फ्लो ना टूटे, राइट। एक बार आपका शेड्यूल फ्लो बन गया आपका, अगर आपने एक हफ्ते लगातार पढ़ाई कर ली कोई भी एक टॉपिक की, उसके बाद फिर आप काफ़ी इजीली डिफिकल्ट टॉपिक्स को भी हैंडल कर पाओगे, राइट। सो इस सेशन में स्टूडेंट्स हम इंडिविजुअली देखेंगे कि अरिथमेटिक के अंदर आपके कैसे questions आते हैं, नंबर सिस्टम में आपके अंदर कैसे questions आते हैं, ज्योमेट्री, अलजेब्रा, मॉडर्न मैथ से भी कौन से कौन से topics के questions आ जाते हैं और उसके लिए हमारी अप्रोच क्या होनी चाहिए, राइट। पहले हम देखते हैं अरिथमेटिक के क्या topics आपको आ, के, के, के अंदर क्या आपको अप्रोच रखना है, राइट। अरिथमेटिक के questions आते हैं वो यूजुअली होते हैं time and work, pipes and cisterns, averages, percentages, ratio and proportion, simple and compound interest, profit and loss, time, speed, distances, mixture and allegations, right. ये आपके ब्रॉडली topics हो जाते हैं, कभी कभार आपके एक दो topics एक्स्ट्रा ऐड हो जा हो, हो सकते हैं, but broadly these are the important topics in your arithmetic section. अब देखो अरिथमेटिक में जो आपकी सबसे ज़्यादा आप अगर आप अरिथमेटिक से स्टार्ट कर रहे हो तो सबसे पहले आपको हर टॉपिक का कॉन्सेप्ट देखना है। मान लो आपने पिक किया टाइम एंड वर्क, है ना, मान लो आपने टाइम एंड वर्क पिक किया तो भाई इसमें कॉन्सेप्ट क्या होता है, है ना, कॉन्सेप्ट क्या होता है, उसके किस टाइप के questions आते हैं, द टाइप ऑफ, सबसे पहले आपने देखा कॉन्सेप्ट क्या होता है, मतलब अलग अलग टाइम वर्क के questions कैसे आते हैं, इसमें आपको रेसिप्रोकल किस चीज़ का करना होता है एटसेट्रा। उसके बाद आप देखा भाई टाइप्स ऑफ questions क्या आते हैं एग्जाम में। तो एक बार आपने टाइप्स ऑफ questions देखा, अब आप प्रैक्टिस करोगे उन सारे टाइप्स के questions, है ना। आपको उठाने भाई हर टाइप के एटलीस्ट ट्वेंटी टू थर्टी questions, है ना, ट्वेंटी टू थर्टी questions आप हर टाइप के, नॉट हर टॉपिक के, आप टॉकिंग अबाउट हर टाइप के ट्वेंटी टू थर्टी questions आप प्रैक्टिस करोगे, तब आपका जाके थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा ऑन that topic, है ना। तो फिर आप अगर twenty to thirty types of questions कर रहे हो एक एक टाइप के, तो फिर आपका एक टॉपिक में अराउंड फिफ्टी टू सिक्सटी questions आप इजीली कर पाओगे। और जब जैसे ही आपने टाइम एंड वर्क किया, किसी भी टॉपिक के फिफ्टी टू सिक्सटी questions टैकल कर लिए, उसके बाद आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बिल्डअप होगा। उसके बाद आप टॉपिक टेस्ट दे पाओगे कॉन्फिडेंटली। उसके बाद आप जब आपका थोड़ा सा सिलेबस हो जाएगा, उसके बाद आप mocks भी अटेम्प्ट कर सकते हो, राइट। सो आपको हर टॉपिक का सबसे पहले कॉन्सेप्ट, आपको कॉन्सेप्ट समझना भाई एवरेजेस में जो फॉर्मूले लगते हैं वो क्या लगते हैं। एक बार आपने कॉन्सेप्ट और टाइप्स ऑफ questions देख लिए, उसके बाद आपकी बारी आती है शॉर्टकट्स की, है ना। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स सबसे पहले शॉर्टकट ढूंढते हैं। उन आई हैव सीन स्टूडेंट्स जो पूछते हैं भैया टाइम एंड वर्क के कॉन्सेप्ट बता दीजिए, बट सी सबसे पहले आपको कॉन्सेप्ट बताना चाहिए। सबसे पहले आपको जो कॉन्सेप्ट से आप जो क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो वो मेथड आना चाहिए, उसके बाद बारी आती है शॉर्टकट्स की, है ना। शॉर्टकट्स आपके तभी हेल्प कर सकते हैं जब आपका आपका उस टॉपिक में पकड़ हो, आपको पता हो भाई क्या चीज़ है, क्या शॉर्टकट मुझे कब लगाना है, है ना। वरना आप शॉर्टकट्स पढ़ोगे, आपको कॉन्सेप्ट पता नहीं होगा, आपको questions किस टाइप के आते हैं पता नहीं होंगे और आपके शॉर्टकट्स वहाँ पे लग नहीं पाएंगे।
तो शॉर्टकट्स आपको पहले आपको अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, अच्छे से कॉन्सेप्ट समझना है, उसके बाद आप शॉर्टकट्स अप्लाई करोगे और फिर आप यही यही questions शॉर्टकट्स को अप्लाई करके फिर से दोबारा सॉल्व करोगे, राइट। इससे क्या होगा, इससे आपको दोनों मेथड आते हैं। अब इसको जो आपका कन्वेंशनल मेथड होता है, जो आपके फॉर्मूला बेस्ड मेथड होता है, उससे भी आप क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे और आप इसको शॉर्टकट मेथड से भी कॉल सॉल्व कर पाओगे। And then you will have that क्या कहते हैं, लिबर्टी टू चूज कि आपको कौन से मेथड से क्वेश्चन सॉल्व करना है एग्जाम में, राइट। सो आपको अरिथमेटिक में अपनी अप्रोच ऐसी रखनी है। सबसे पहले आपके आते हैं कॉन्सेप्ट्स, फिर आपको करना है भाई क्वेश्चन सॉल्व, फिर आपको देखने हैं शॉर्टकट्स और फिर आपको करना है दोबारा क्वेश्चन सॉल्व, राइट। इससे जो आपको अरिथमेटिक टॉपिक है वो पूरा का पूरा कवर हो जाएगा, आप इसमें आपके मार्क्स बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएंगे, राइट। इंपॉर्टेंट थिंग स्टूडेंट्स, तो देखो जो topics हो जाते हैं ना, जैसे आपका एस आई सी आई हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, टाइम स्पीड डिस्टेंस हो गया, and your percentages and your averages, topics like these, इसमें क्या होता है, इसमें काफ़ी सारे फॉर्मूले होते हैं। आप, आप आ, किसी सोर्स को फॉलो करोगे वहाँ पे कोई और फॉर्मूला होता है, आप किसी और सोर्स को फॉलो करोगे वहाँ पे कोई और फॉर्मूला होता है, राइट। तो जब आप कंबाइन करोगे, आप सारे जो यूट्यूब पे लेक्चर्स देखते हो, आप सारे जो Books फॉलो करते हो, जो सारे आप कोर्सेज आपने सब्सक्राइब किए हुए हैं, उनमें अगर जब आप कंपाइल करोगे सो there are many फॉर्मूले, और ये सारे फॉर्मूले आपको एग्जाम में याद करना बहुत मुश्किल हो जा हो जाएगा। तो आपको सबसे पहले, आप भले ही सारे फॉर्मूले पढ़ रहे हो, बट जो सबसे बेसिक फॉर्मूला होता है कि भाई एवरेज में क्या करना होता है, total number of observation by sum of all observations by total number of observations. तो जो बेसिक फॉर्मूले होते हैं ना, इनमें आपकी पकड़ होनी चाहिए। परसेंटेज में बेसिक बेसिक थिंग क्या करते हैं परसेंटेज में, वो आपको पता होना चाहिए। सिंपल एंड कंपाउंड के जो बेसिक फॉर्मूले होते हैं वो आपको पता होने चाहिए। प्रॉफिट एंड लॉस के जो बेसिक जो कॉन्सेप्ट होता है टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस में, देखो टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस की बात करते हैं तो सिर्फ एक ही फॉर्मूला इसमें मेजरली अप्लाई होता है, that is speed is equal to distance by time. अब जो आपने अलग अलग सोर्सेज में देखे होंगे आपके टोटल टेन ट्वेंटी फॉर्मूलेज हो जाते हैं, बट जो सारे टेन ट्वेंटी फॉर्मूले आए हैं वो सब इसी एक फॉर्मूले से आए हैं, राइट। तो कहने का मतलब ये कि जो रूट फॉर्मूला है, जो रूट कॉन्सेप्ट के से फॉर्मूला जो आपका निकल के आता है, उस पर आपकी पकड़ सबसे ज़्यादा होनी चाहिए। Because जब आप एग्जाम एग्जाम के सिनेरियो में बैठोगे तो वहाँ पे आपके पास अगर हर टॉपिक के ट्वेंटी फॉर्मूले हैं तो हो सकता है उस ट्वेंटी में से आपको सिर्फ दस याद हो, आपको सिर्फ बारह याद हो, बाकी आपको याद ना हो, तो फिर आप घबराने लगोगे कि भाई इसको कैसे अटेम्प्ट करें। तो वहाँ पे आपको घबराना नहीं है। जब आप mocks भी दे रहे होगे तो आप देखोगे कि जो आपके questions हैं वो जो बेसिक फॉर्मूले होते हैं उससे भी आपके सॉल्व हो जाएंगे। तो सबसे ज़्यादा आपको पकड़ रखनी है आपके जो कॉन्सेप्चुअल फॉर्मूले हैं उन पे, उसके बाद जो आपके बाकी फॉर्मूले निकल के आते हैं उस पर आप ध्यान दे सकते हो, राइट। इसके बाद हमारा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है नंबर सिस्टम, है ना। किसी भी क्वांट सेक्शन में नंबर सिस्टम के आपके काफ़ी सारे questions देखने को मिल जाते हैं और नंबर सिस्टम से काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड questions आते हैं, है ना। इसमें बहुत ज़्यादा आपको कुछ घुमाने की जरूरत नहीं पड़ती है, बहुत ज़्यादा कुछ टाइम नहीं लगता सॉल्व करने में, काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड questions आते हैं। लेकिन वो आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड तभी लगेंगे जब आपने अच्छी खासी प्रैक्टिस की हो नंबर सिस्टम्स की, राइट। जो इसके topics आते हैं वो आते हैं fractions, HCF and LCM, divisibility, remainder theorem, surds and indices, base system, factors, है ना। जो topics देखो, ये topics क्या हैं, ये आपके सिक्स्थ या सेवन्थ क्लास के topics है स्टूडेंट्स। आपने अपने मैथ्स में सिक्स, सेवन्थ या इवन एट्थ में पढ़े हो सकते हैं ये topics. तो बहुत ज़्यादा कुछ हायर लेवल नहीं आते नंबर सिस्टम में, लेकिन बस वही बात है कि जब वो कुछ बेसिक पूछ रहे हैं तो फिर वो बहुत डीप पूछेंगे उसमें से, है ना। देखो आपका जो topic है, अगर जितना हाई लेवल का topic होगा वो उतना ईजी क्वेश्चन उससे बनेगा। आप हमेशा ये रूल याद रखो किसी भी एंट्रेंस एग्जाम का, अगर जो topic है वो हायर लेवल का topic है, हायर लेवल का topic से बनता है आपका ईजी या सिंपल क्वेश्चन, है ना। और अगर आपका सिंपल topic हो, अगर आपका topic ही सिंपल हो, तो आपके जो क्वेश्चन बनते हैं वो बनते हैं हायर लेवल क्वेश्चन, है ना। सो आपका ये वाइस वर्सा यहाँ पे रूल अप्लाई होता है। सो हायर लेवल आपके questions बन जाते हैं। तो यहाँ पे आप देखो, यहाँ के जो topics हैं काफ़ी सिंपल topics हैं, तो सिंपल topics से यूजुअली क्वेश्चन जो बनते हैं वो थोड़े से हायर लेवल के बनते हैं। तो इसके लिए आपको ढेर सारी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी स्टूडेंट्स। जब आपकी बात आती है सर्ड्स एंड इंडाइसेस की, तो इंडाइसेस से काफ़ी सिंपल क्वेश्चन आते हैं, बट उसमें फिर काफ़ी रूल्स होते हैं, जो रूल्स आपको प्रैक्टिस के थ्रू आप डेवलप करते हो, है ना। आप तीन चार बार पढ़ लिया, आपको लगेगा कि भाई मुझे याद हो गया, बट आप देखोगे जब आप mocks लिखने बैठोगे तो आप रूल्स अप्लाई नहीं कर पा रहे होगे। तो that is because of lack of practice, है ना। आपके भाई दो mocks में आपके क्वेश्चन सॉल्व नहीं होंगे। आप पंद्रह क्वेश्चन आपने मान लो आपने फिफ्टीन क्वेश्चन प्रैक्टिस किए सर्ड्स एंड इंडाइसेस के, आपके सॉल्व नहीं हुए, बट जब आप एक बार ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आप रेगुलरली प्रैक्टिस कर रहे होगे तो आप देखोगे कि आपके जो सर्ड्स एंड इंडाइसेस हो गया या इवन बेस सिस्टम हो गए, रिमाइंडर थ्योरम हो गए, इनके जो क्वेश्चंस हैं वो आपके बनने लगेंगे, राइट। एंड जो डिविजिबिलिटी है ये this is one of the most important topics, है ना। डिविजिबिलिटी में आपको देखना होता है कि भाई टू से नंबर डिविजिबल कब होता है, three, five, like all the numbers. सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आता है वो आपका आता है सेवन, आपका इलेवन, आपका थर्टीन, राइट। तो आप सारे नंबर्स के साथ तो देखोगे डिविजिबिलिटी रूल्स, बट सबसे ज़्यादा आप, आप क्वेश्चंस करोगे सेवन, इलेवन और थर्टीन का, क्योंकि जो क्वेश्चंस आते हैं वो यूजुअली यहाँ से बन, बन के आ जाते हैं। H C F L C M again very basic topic students, but वही बात है जितना बेसिक हो जाएगा तो क्वेश्चन थोड़ी सी इनडेप्थ नॉलेज आपको चाहिए होगी। तो सबसे पहले आप स्टार्ट करोगे कि भाई एच सी एफ होता क्या है, एल सी एम होता क्या है, है ना। सबसे पहले आपको करना है अपना कॉन्सेप्ट बिल्ड करना है। तो आपको ध्यान देना जब आप नंबर सिस्टम में बात करते हो, आपको ध्यान तो सबसे पहले देना ही है कॉन्सेप्ट बिल्डिंग में, बट उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपके प्रैक्टिस, है ना। I would say thirty percent your concept building and seventy percent practice. अगर आपने thirty percent concept building, seventy percent practice इस वाले फॉर्मूले पे ध्यान दिया तो आपके जो नंबर सिस्टम के मार्क्स हैं वो काफ़ी हद तक इंप्रूव हो सकते हैं, राइट। तो हमको बस कॉन्सेप्ट अपना एक बार कॉन्सेप्ट बिल्ड कर लेना, उसके बाद जितने क्वेश्चंस हम प्रैक्टिस कर सकते हैं, जितने क्वेश्चंस हम प्रैक्टिस कर, आ, कर सकते हैं, जितने mocks दे सकते हैं, जितने हम टेस्ट दे सकते हैं, उतना हमारे लिए अच्छा होगा नंबर सिस्टम के सेक्शन में, ठीक है। इसके बाद आता है ज्योमेट्री, है ना। एंड ज्योमेट्री देखो बहुत ईजी topic है, बहुत ईजी टॉपिक है, पर वही बात आती है जब यहाँ पे ईजी टॉपिक आ जाता है तो दिस बिकम्स वेरी वास्ट, है ना। Geometry is a very vast topic. आपको देखो देखने में लग रहा होगा कि भाई triangle, circles, quadrilaterals, polygons, coordinate geometry, mensuration, cross section, height and distance, बहुत ज़्यादा topics नहीं है, है ना। बट देखो जब आप ट्रायंगल्स की बात करते हो, जब आप सर्कल्स की बात करते हो, तो यहीं से आपके काफ़ी सारे topics बन के आ जाते हैं, जहाँ पे आपके सर्कल के अंदर ट्रायंगल आ गया, आपके ट्रायंगल के अंदर सर्कल आ गया, है ना, सेमी सर्कल के अंदर ट्रायंगल आ गया, you have a semi circle and then you have a let's say triangle, ऐसा एक ट्रायंगल है आपके पास या ऐसा एक ट्रायंगल है आपके पास, राइट। सो काफ़ी सारे आपके questions, आपके काफ़ी कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे हो जाते हैं। तो दिखने में ज्योमेट्री काफ़ी छोटा टॉपिक लगता है, but it is very vast, right. तो जितना वास्ट है उतने ज़्यादा फॉर्मूले हैं, राइट। मेनी स्टूडेंट्स से कि अरिथमेटिक में बहुत ज़्यादा फॉर्मूले होते हैं, मेनी स्टूडेंट्स से कि अलजेब्रा में बहुत ज़्यादा फॉर्मूले होते हैं, बट स्टूडेंट्स ज्योमेट्री में भी बहुत ज़्यादा फॉर्मूले होते हैं, राइट। सो आपको यहाँ पे फॉर्मूले के साथ साथ आपको देखना पड़ेगा कि कुछ टर्म्स जो होते हैं आपके, इन सर्कल क्या होता है, बाइसेक्शन का क्या मतलब होता है, सर्कम सर्कल क्या होता है, right. And there are many more such terms students. तो आपको ये सारे टर्म्स देखने पड़ेंगे, आपको सारे ट्रायंगल्स के प्रॉपर्टीज देखने पड़ेंगे, सर्कल्स के प्रॉपर्टीज देखने पड़ेंगे, क्वाड्रिलेटरल्स में आपके क्या क्या फॉर्मूले अप्लाई होते हैं, क्वाड्रिलेटरल्स में क्या क्या टाइप के questions आते हैं, ये भी आपको देखने पड़ेंगे, राइट। तो जो, जो, जो ज्योमेट्री में आपका अप्रोच होने वाला है वो होगा फॉर्मूले एंड प्रैक्टिस, राइट। यहाँ पे कॉन्सेप्ट आपका पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ जाएगा फॉर्मूला से, और फिर आप उस फॉर्मूले को अप्लाई करोगे questions में थ्रू प्रैक्टिस। तो जितनी ज़्यादा आप क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे, जितने ज़्यादा फॉर्मूले आप रिटेन कर सकते हो, उतने बेटर आपके चांसेस हो जाएंगे ज्योमेट्री में स्कोर करने के, राइट। तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, ना कि सिर्फ फॉर्मूला सीखना बट उसको ऑल्सो रिटेन करना काफ़ी लंबे टाइम तक, है ना। तो ज्योमेट्री की प्रिपरेशन अगर आप, आपने मान लो सबसे पहले स्टार्ट की ज्योमेट्री से और आपका बस प्लान है कि भाई मैं एक दो बार रिवाइज करके मैं एग्जाम दूंगा, तो फिर आप स्टार्ट मत करो ज्योमेट्री से, because retention फिर मुश्किल हो, हो जाएगा। तो हमेशा आप ज्योमेट्री को टुवर्ड्स the end रखो ताकि जो फॉर्मूले हैं आप एक बार जब उनको पढ़ रहे हो, फिर जब रिवाइज कर रहे हो, उसके बाद आपके एग्जाम तक वो आप उसको रिटेन कर पाओ, ठीक है। तो यहाँ पे आपके फॉर्मूले काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं ज्योमेट्री में, आपको फॉर्मूले सारे पता होने चाहिए, सारे फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए। अगर चलो सारे फॉर्मूले याद भी नहीं है तो जो बेसिक फॉर्मूले हैं उनसे आप डिराइव कर पाओ जो आपके उस क्वेश्चन में लगने वाले फॉर्मूले हैं, राइट। तो फॉर्मूले को आप रिटेन करोगे, एक तो आप प्रैक्टिस से ही उसको याद कर सकते हो, जितने ज़्यादा questions आप सॉल्व कर पाओगे उन फॉर्मूला का यूज़ करके, उतने, उतना बेटर आप ज्योमेट्री में परफॉर्म करोगे, राइट। सो दिखने में ये topics छोटे-छोटे लग रहे हैं बट इसमें सारे बहुत topics आ जाते हैं। ट्रायंगल सर्कल्स के बाद हो गए क्वाड्रिलेटरल्स में देखो, क्वाड्रिलेटरल्स में आपके बेसिक स्क्वायर, स्क्वायर, रेक्टेंगल के questions तो आते ही हैं, बट आजकल आप देखोगे ट्रैपेजॉइड के questions भी काफ़ी आने लगे हैं। ट्रैपेजॉइड हो गया, रोम्बस हो गया, like all the, all these quadrilaterals, इनके भी questions आपके फिर जब आप क्वाड्रिलेटरल्स पढ़ रहे हो तो आपको ये सारे क्वाड्रिलेटरल्स इंडिविजुअली पढ़ने पड़ेंगे, है ना। इनकी जो प्रॉपर्टीज होती हैं भाई 90 डिग्रीज कहाँ कहाँ पे होता है, इनके जो डायगनल्स होते हैं डायगनल्स की क्या प्रॉपर्टीज होती है, डायगनल्स कहाँ पे इंटरसेक्ट करते हैं, किस एंगल पे इंटरसेक्ट करते हैं, ये सारी प्रॉपर्टीज इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। सो ज्योमेट्री is vast, इसको आपको बिल्कुल अंडर एस्टिमेट नहीं करना है, है ना। आपको देखो, आपको घबराना नहीं है सबसे पहले, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे आती है कि ज्योमेट्री को स्टूडेंट्स अंडर एस्टिमेट करते थे, भाई ज्योमेट्री तो हम बचपन से करते आए हैं, इसमें तो क्या ही हो सकता है। बट बिल्कुल आप करते हो, इसमें कुछ बहुत कुछ बहुत डिफिकल्ट चीज़ नहीं है। बट द थिंग इज जितना आप इसको अंडर एस्टिमेट करोगे उतना आप इसको अंडर एस्टिमेट करोगे कि भाई ये बहुत बड़ा है, आप इसको कम टाइम दोगे। बट दिस रिक्वायर्स टाइम, है ना। Geometry is a function of time and patience, है ना। जितना आप टाइम इसको दे सकते हो, जितना पेशेंटली आप questions को प्रैक्टिस कर सकते हो, उतना बेटर आपके रिजल्ट्स आएंगे ज्योमेट्री में स्टूडेंट्स, राइट। और मेंसुरेशन में again you have so many फॉर्मूले। जब आप हाइट एंड डिस्टेंसेस की बात करते हो तो this is basically your trigonometry. आप यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री अप्लाई करते हो, सो यू शुड नो कि भाई राइट एंगल के क्या प्रॉपर्टीज होते हैं। बेसिक पाइथागोरस थ्योरम से लेके आपको ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज तक पता होनी चाहिए, भाई साइन थीटा क्या होता है, टैन थीटा क्या होता है, कॉस थीटा क्या होता है, राइट। तभी आप जो हाइट एंड डिस्टेंस के क्वेश्चन है वो सॉल्व कर पाओगे, भले ही वो ईजी हो या फिर डिफिकल्ट हो, right. So topics all in all easy है, but just that it is very vast, so it requires a lot of time, right. Next very important section of your quant is algebra, है ना। अलजेब्रा भी काफी इंपॉर्टेंट होता है और काफी स्टूडेंट्स इससे घबराते हैं। तो स्टूडेंट्स अलजेब्रा में बहुत ज्यादा topics नहीं है, right. Identity, there is, there are identities, your algebraic identities, जैसे कि भाई ए प्लस बी का स्क्वायर क्या होता है, right, A plus B plus C का स्क्वायर क्या होता है, और इसी के फिर जो अलग अलग इससे फॉर्मूले हैं, एक फॉर्मूला आपने याद किया उसी से फिर आगे दस फॉर्मूले डिराइव होते हैं, राइट। Your A minus B is derive from here, A minus B का square, then your A square plus B square, A square minus B square, ये सारी चीज़ें यहाँ से डिराइव होती है। And similarly A plus B plus C whole square भी यहीं से डिराइव होता है। सो ये बेसिक आइडेंटिटीज, आइडेंटिटीज जो होती हैं वो काफ़ी सारे questions आपके सॉल्व कर पाएंगे अगर आपने एक बार जो आपकी अलजेब्राइक आइडेंटिटीज होती हैं उनके questions अच्छे से सॉल्व कर लिए, उनके टाइप्स ऑफ questions आपसे आप फेमिलियर हो गए हो, राइट। उसके बाद आपके आते हैं linear equation, quadratic equation, and not just limited to quadratic, है ना। आपके questions आजकल हायर क्वाड्रेटिक इक्वेशंस के भी आ रहे हैं, हायर ऑर्डर इक्वेशंस के भी आ रहे हैं, जैसे कि क्यूबिक इक्वेशंस के भी questions आप देख सकते हो। तो अब आप जब आप लीनियर इक्वेशन, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के और हायर ऑर्डर इक्वेशन के questions देखोगे तो भाई इसमें कौन सा आपको देखना पड़ेगा, रूट्स क्या होते हैं, है ना। तो साथ में रूट्स और क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स क्या होते हैं, अगर आप अल्फा बीटा ले रहे हो क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स, तो अल्फा बीटा की प्रॉपर्टीज क्या क्या हो सकती हैं। सिमिलरली जब आप क्यूबिक इक्वेशन की बात कर रहे हो तो आप अल्फा बीटा और आप गामा ले रहे हो, अब इनकी प्रॉपर्टीज क्या क्या होती हैं ये भी आपको देखना पड़ेगा। What are sum of the roots, what are product of roots, right. तो क्या जीरो होता है, क्या वन होता है, क्या सी बाई ए होता है, क्या बी बाई होता है, तो सारे प्रॉपर्टीज जब आप इक्वेशंस की बात करते हो तो रूट्स भी आप इसके साथ में इंडिविजुअली पढ़ोगे यहाँ पे, तो सारे प्रॉपर्टीज देखोगे फिर आप उसके questions टैकल करोगे, राइट। तो अलजेब्रा में सबसे ज्यादा जरूरी आपके हो जाते हैं properties. So your properties are most important in your algebra, right. Properties आपने एक बार देख लिया, अब उस प्रॉपर्टीज को आपको अप्लाई करना है थ्रू questions. आपने questions में प्रॉपर्टीज अप्लाई कर ली, सो आप अच्छे से उसको रिटेन कर पाओगे। यहाँ पे कुछ याद करने में दिक्कत नहीं होती है स्टूडेंट्स को, right, because there are limited properties, बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टीज नहीं है, हालांकि थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड प्रॉपर्टीज हैं, ठीक है, कॉम्प्लिकेटेड क्यों हो जाती है वो? क्योंकि जब आपको सॉल्व करना हो क्वाड्रेटिक इक्वेशन, जब आपको सॉल्व करना हो क्यूबिक इक्वेशन, तो थोड़ा सा कम्बरसम आपको लग सकता है, बट विथ प्रैक्टिस आप वो भी अच्छे से डेवलप कर लोगे, राइट। तो आपको अलजेब्रा में भी जो कॉम्प्लिकेटेडनेस है उसकी, उसको हटा सकते हो। कहाँ से आप? प्रैक्टिस से आप उसके कॉम्प्लिकेटेडनेस को टैकल कर सकते हो बहुत ही ईजीली। और फिर questions आते हैं मैक्सिमा मिनिमा क्या आ जाते हैं, इनइक्वालिटी के हो जाते हैं, लॉग्स जो होता है वो आजकल बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, because in recent years आपके जो questions हैं आपके एंट्रेंस एग्जाम में लॉगरिथम से भी काफ़ी आ रहे हैं, और logs is one of the easiest topics, right students. सबसे ईजीएस्ट अगर हम बात करें अलजेब्रा में, so that has to be logs, because गिनती के यहाँ पे सेवन टू एट प्रॉपर्टीज हैं, right. So you have seven to eight properties और उन्हीं से आपके बहुत सारे questions आते हैं। इनफैक्ट जो सारे questions आपके लॉग से फॉर्म होते हैं वो these seven eight properties से ही फॉर्म होते हैं, and these seven eight properties are not at all difficult. One one two two words की छोटी छोटी सी प्रॉपर्टीज है, उनको आप सीख के सारे questions आप लॉग्स के टैकल कर सकते हो। तो यहाँ पे आपके बहुत स्कोरिंग, uh, आपका टॉपिक भी हो जाता है logs. And in fact algebra के काफ़ी सारे topics जो होते हैं वो बहुत इजीली आप स्कोर कर सकते हो, because limited number of properties हैं। इंडिविजुअल देखोगे आइडेंटिटीज में गिनती की आपकी सिक्स आइडेंटिटीज हैं, उनसे आप सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। एक लीनियर इक्वेशंस, क्वाड्रेटिक इक्वेशन की बात करोगे तो आप रूट्स की प्रॉपर्टीज देख लो, आप इक्वेशंस को सॉल्व कैसे करना है ये सीख जाओ, आप सारे क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाओगे। मैक्सिमम मिनिमम में आप मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है, मिनिमम वैल्यू क्या होती है, हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, कैसे हम अंदाजा लगा सकते हैं, ये सीख जाओ, आप सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे मैक्सिमम मिनिमम और इनइक्वालिटी के, राइट। सो बहुत ही बेसिक से चीज़ें आती है अलजेब्रा से, just that you need to practice lots of questions and you, you need to practice lots of properties, और प्रॉपर्टी बेस्ड questions आपको करने हैं स्टूडेंट्स, राइट। तो आपका जो अलजेब्रा के स्कोर है वो काफ़ी हद तक इंप्रूव हो जाएगा। Next one of the most important topics is your modern maths, right. Modern maths से आपके काफ़ी questions आ जाते हैं, like questions of set theory, Venn diagram, sequences and series, permutation combination, probability and functions. और ये जो होता है ना, ये काफ़ी सारे स्टूडेंट्स फील करते हैं this is a scoring topic, and this is students, जहाँ पे भी आपको मॉडर्न मैथ के क्वेश्चन दिख रहे हो इसमें आप बहुत ही इजीली स्कोर कर सकते हो, because set theory है ना, SET थ्योरी हम सब ने बहुत ही रिसेंटली पढ़ा है। अ-, अगर आपका मैथ्स बैकग्राउंड भी नहीं है तो भी अगर आप SET थ्योरी स्टार्ट करोगे तो you will find out that आप SET थ्योरी एक दिन में खत्म कर सकते हो सारा कॉन्सेप्ट। बहुत कुछ लेंदी नहीं है, सिंपल सी कॉन्सेप्ट है, सिंपल से questions बनते हैं। वेन डायग्राम्स, वेन डायग्राम्स आपको थोड़ा सा सीखना पड़ेगा कि आपको questions कैसे वेन डायग्राम के थ्रू सॉल्व कर सकते हो। आपको पहले देखना पड़ेगा भाई किसी भी SET का इंटरसेक्शन क्या होता है, यूनियन क्या होता है, ओनली ए ओनली बी का क्या मतलब होता है, ये सारी जो टर्मिनोलॉजी है एक बार आप इससे अपने आप को फेमिलियर कर लो, उसके बाद जो SET थ्योरी वेन डायग्राम के क्वेश्चन है वो काफ़ी ईजिली आपसे सॉल्व हो जाएंगे, राइट। इसके बाद आता है sequence and series. Sequence series में आपके questions होते हैं अरिथमेटिक प्रोग्रेशन के, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन के, इवन कभी-कभी आपके हार्मोनिक प्रोग्रेशन के भी questions आ जाते हैं, राइट। तो ये भी बहुत सिंपल topics है। अरिथमेटिक प्रोग्रेशन आपके questions बनते हैं भाई nth term क्या होता है, अरिथमेटिक, अ, प्रोग्रेशन आपके questions बनते हैं कि सम, सम ऑफ एपी क्या होता है, राइट, एस एन क्या होता है। So just these two topics in your AP. Similarly GP में भी nth term क्या होता है, लाइक आर्थ टर्म हम कहते हैं जीपी में, सो आर्थ टर्म क्या होता है और सम ऑफ आर टर्म्स क्या होता है, दैट इज योर जीपी। और एचपी और एपी डायरेक्टली रिलेटेड है, ये भी आप इजीली पढ़ सकते हो। फिर आपको सीक्वेंस सीरीज के questions में देखना होता है कि भाई जब थ्री टर्म्स दिया गया है तो आपको टर्म्स कौन से लेने हैं, कब आपको ए बाई आर, ए और ए आर लेने टर्म्स हैं, कब आपको ए, ए आर और ए आर स्क्वायर टर्म्स लेने हैं, राइट। सिमिलरली जब ए पी की बात करो, कब आपको A minus D, A, A plus D लेना है, कब आपको A, A plus D and A plus two D लेना है। सो, ये आपका जो डेवलप करोगे अगेन क्वेश्चन से ही आप डेवलप कर पाओगे, राइट। और ये सारे जो topics है ना बहुत स्कोरिंग होते हैं स्टूडेंट। सीक्वेंस सीरीज बहुत सिंपल questions आते हैं बिकॉज बहुत ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें, है ना, ना कुछ बहुत ज़्यादा फॉर्मूले हैं, ना कुछ बहुत ज़्यादा आपके कॉन्सेप्ट है, तो बहुत इजीली आप इनके क्वेश्चन टैकल कर सकते हो, right. And again your permutation combination, आपको पहले डिफरेंस समझना पड़ेगा कि परम्यूटेशन क्या होता है, कॉम्बिनेशन क्या होता है, कहाँ पे आप एनपीआर का फॉर्मूला यूज़ करोगे, कहाँ पे आप एनसीआर का फॉर्मूला यूज़ करोगे, और इसके क्या क्या अलग अलग फॉर्मूले होते हैं, किस हिसाब से आप कैंसिल कैंसिल आउट करते हो। जब आपका एन सी सेवन है, एन सी एट है, तो आप क्या क्या चीज़ें कैंसिल कर सकते हो, right. N C something times X times N C eight, तो यहाँ पे क्या क्या कैंसिल हो जाएगा, एक्स की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करोगे, ये बेसिक्स जो चीज़ें होती हैं, ये आप एक बार सीख लोगे तो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन के भी questions आप इजीली टैकल कर पाओगे। और परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन को काफ़ी हद तक आप यूज़ करते हो प्रोबेबिलिटी में फिर से, है ना। प्रोबेबिलिटी में आप या तो कुछ डायरेक्ट questions करते हो जहाँ पे आप number of possible events by वो वाला फॉर्मूला लगाते हो, या तो आप कॉम्बिनेशन परम्यूटेशन का फॉर्मूला लगाते हो, राइट। सो प्रोबेबिलिटी एक बार आपने परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में अच्छे से पढ़ाई कर ली, एक बार उसके अच्छे से क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, तो आप प्रोबेबिलिटी भी काफ़ी इजीली कर सकते हो, because this is like sixty percent of probability is dependent on your permutation and combination, ठीक है। इसके बाद आपका फंक्शन जो होता है ये again this is your very important and very scoring topic student, because functions में आपको f of x is equal to something दिया रहेगा। अब आपको सिंपली अगर आपको f of one by x calculate करना हुआ तो आपको जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ पे वन बाई एक्स डालना है। तो बेसिक ऐसे questions बनते हैं एंड इवन इससे कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन भी बन सकते हैं, बट अगेन फंक्शंस बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स टॉपिक है नहीं, तो इसके बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स questions बन नहीं सकते हैं, तो आपके straight away formula based question यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ओवरऑल इसमें जो सबसे थोड़ा सा ट्रिकी टॉपिक आ जाता है वो हो जाता है परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन और प्रोबेबिलिटी, है ना। इसके अलावा बाकी सारे जो topics है वो बहुत ईजिली स्कोरिंग है, ये भी डिफिकल्ट नहीं है, थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है क्योंकि फिर आपको क्वेश्चन में आइडेंटिफाई करने में काफ़ी स्टूडेंट्स प्रॉब्लम फील करते हैं कि हम कैसे आइडेंटिफाई करें, भाई यहाँ पे परम्यूटेशन निकालना है, यहाँ पे कॉम्बिनेशन निकालना है, है ना। बस उस आइडेंटिफिकेशन तक थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट होता है, पर जब आप एक बार डेफिनेशन देख लोगे भाई परम्यूटेशन क्या क्या होता है, कॉम्बिनेशन क्या होता है, आप अंडरस्टैंडिंग आपकी थोड़ी सी डेवलप हो जाएगी कि हमको किस किस क्वेश्चन में परम्यूटेशन लगाना होता है, किस क्वेश्चन में कॉम्बिनेशन लगाना होता है। उसके बाद फिर ये टॉपिक का भी आपके लिए काफ़ी ईजी हो जाने वाला है, ठीक है। This is how you need to handle, you need to tackle your quant section, right. तो सबसे पहले आपको देखना है कि भाई जहां पे फॉर्मूले लगते हैं वहां पे आप फॉर्मूले याद करके उनके questions में तुरंत अप्लाई करना शुरू कर दो, राइट। जो भी फॉर्मूले हैं उनको questions में अप्लाई करोगे, इसी से आपको जो फॉर्मूले हैं वो आप रिमेंबर कर पाओगे।
ठीक है। और जहाँ जहाँ आपके प्रॉपर्टीज है, लॉगरिदम्स हो गया, आपके पूरे अलजेब्रा में प्रॉपर्टीज हैं, वो प्रॉपर्टीज आपको अच्छे से याद होनी चाहिए, राइट। एंड जब आप Quants की बात करते हैं तो Quants है क्या, बेसिक मैथ्स है, राइट। Quants पे हम डील करते हैं बेसिक मैथ्स से, और जहाँ पे भी आपका मैथ आ जाता है वहाँ पे you know what is the key to success, practice is the key to success, right. So, uh, आपको जो सारे प्रॉपर्टीज, जो सारे फॉर्मूले हैं, जो सारे आपके कॉन्सेप्चुअल questions भी होते हैं, वो भी आप डेवलप करोगे all of these through practice, right. So जित-, जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतने ज़्यादा आप चीज़ें याद कर पाओगे, उतनी ज़्यादा चीज़ें आप समझ पाओगे कि भाई जो चीज़ मैंने ऐसे याद की है उसके questions थोड़े से टेढ़े घुमा फिरा के भी आ सकते हैं, बट आप उनको फिर आप दो तीन ऐसे questions टैकल करोगे, फिर आप डेवलप कर जाओगे वो अंडरस्टैंडिंग कि भाई इन questions को कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। तो सबसे पहले फॉर्मूले, प्रॉपर्टीज, कॉन्सेप्ट आप अपना बिल्ड करो, उसके बाद आप प्रैक्टिस करो। प्रैक्टिस करोगे कैसे? प्रैक्टिस आप करोगे भाई हर टॉपिक के आपको questions करने होंगे एटलीस्ट forty to fifty, like forty to fifty topic questions करने होंगे। उसके बाद आपको करने होंगे topic tests. एक बार आप topic टेस्ट कर लोगे उसके बाद करने होंगे आपको मॉक टेस्ट, है ना, फुल लेंथ। Topic टेस्ट में आप क्या करोगे, सिर्फ अरिथमेटिक के टेस्ट करोगे, सिर्फ अलजेब्रा के टेस्ट करोगे, सिर्फ ज्योमेट्री के टेस्ट करोगे। बट जब आप मॉक टेस्ट की बात करते हो, यहाँ पे मॉक टेस्ट में अगेन अगर आपके मान लो 60 questions है तो 60 क्वेश्चन में डिवाइड होंगे, पूरा अरिथमेटिक, आपका पूरा algebra, geometry, modern math, right, ये सब कुछ आपका साथ में एक टेस्ट में आप इसको फिर करोगे। नॉट जस्ट वन स्टूडेंट्स, जितने आप टेस्ट कर सकते हो मैक्सिमम उतने आपको करने पड़ेंगे, बिकॉज टेस्ट से ही आपको पता चलेगा, आप अपने आप को इवेल्युएट कर पाओगे, राइट। एक बार अपने अपने आप को इवेल्युएट करना शुरू किया, आपको पता चलेगा आपका स्ट्रेंथ क्या है, आपका वीकनेस क्या है। उसके बाद आप अपने स्ट्रेंथ को रिटेन कर सकते हो और अपने वीकनेसेस पे काम कर सकते हो, right. So this is how your approach should be. और, uh, डेफिनेटली अगर आप ऐसा कुछ अप्रोच अपना रखोगे आपकी क्वांट की सेक्शन की प्रिपरेशन के लिए, तो आपके जो मार्क्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकते हैं, right. So that's all in this session students, thank you.